नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं How to Learn Astrology YouTube Channel नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube Channel में दोस्तो तंत्र सास्तर के अनुसार इलाईची के कुछ टोटके आपके जीवन में बड़ा बदलाव कर सकते हैं आज हम आपको बताते हैं कि इलाईची के परियोग से किस तरह आप एक सफल इनसान बन सकते हैं अगर विवा में देरी हो रही है या फिर किसी वज़य से रुकावट आ रही है या फिर आपके कोई बंते-बंते काम बिगड़ जाते हैं दोस्तो सास्त्रों में बताये गए उपायों का यदि आप पूरे विदी विदान से पालन करते हैं तो आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा वे साती सात आपके भागे उदे के होने के आसार भी बढ़ जाते हैं बागे उदे के साथ-साथ आपकी किसमत के सभी सितारे चमकने लगते हैं। इसलिए प्रतेग वीडियों में हमारे दुवारा बताये के पूरे उपायों को पूर्ण सा सुने पूरी वीडियो देखे ताकि आपको पूर्ण जानकाली हो सके। वैसे तो धन प्राप्ती के लिए माता लक्ष्मी को याद किया जाता है। माता लक्ष्मी की पूजा बड़े विदी विदान से और पूरे संचे मन से सरदाभाव से की जाती है। लेकिन माता लक्ष्मी के साथ-साथ नारायन यानि श्री हरी विश्णू जी की भी पूजा कर भगवान को अर्पित करें, उसके बाद थोड़ा सा जल भी अवस्य चड़ाएं, ऐसा करने से बिवा में आ रही सभी समस्यायत दूर हो जाती हैं, परन्तु अगर आप किसी खास काम को पूरा करवाने के लिए ये उपाय करते हैं, तो वह कारे भी पूरा हो जाता है, अगर आ आप किसी जरूरी कारे के लिए बाहर जा रहे हैं, तो उस समय आप सुबह सुबह तीन इलाइची लें, और अपने दाए हाथ, यानि किसीदे हाथ की मुठी में रख लें, और तीन बार बोलें, श्री, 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 इसके बाद तीनो इलाइची को खा करके अपने घर से बाहर निकले, आपका कोई भी कार अदूरा नहीं रहेगा, सभी कार जो आप चाहते हैं, जो आपके जीवन में आपको प्रगति दिलाएंगे, सुक सम्मर्दी दिलाएंगे, धन धानने की बरसात कराएंगे, वे सभी कार बनने लगेंगे, अगर आप अपने जीवन में केवल और केवल धन की प्राप्ति करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप अपने परस में पांच हरी इलाइची रख लें, ऐसा करने से घर में धन सम्मद्दी सभी समस्याएं तो खतम होई जाती है, साथ ही आपका परस भी कभी खाली नहीं रहता है, इसके लिए आप पांच पांच इलाइची को भी अपने घर के मंदिर में मातालक्षमी और भगवान विश्नु की मूर्ती या पिर उनकी तस्वीर से इस परस करवा कर रख दें, उसके बाद एक सुद देशी घी का एक दीपक प्रजुलित करें और अपने हाथ जोड़कर आंके बंद करके ओम श्र परस में रख लें, ऐसा करने से आपके जीवन में आरेज जितनी भी पैसे संबंदी समस्या हैं, तंगी है या बधाली है तो वे तुरंत ही दूर हो जाएगी, अगर पती पतनी के बीच प्रेम खतम हो चुका है, तो आप किसी भी दिन भगवान श्री कृष्ण को याद करत और जब भी सनीवार आए, तो इस दिन सुबह इन इलाइचियों को पीज करके, किसी भी खाने वाली बस्तू में मिला करके, अपने जीवन साथी को खिला दे, ऐसा आप लगातार तीन दिन तक करें, ऐसा करने से आपको लाब मिलेगा, आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत से लोग मेहनत करते हैं, और मेहनत करने के बाद भी उन्हें सफलता नहीं मिलती है, लाखों टोटके कर चुके हैं, हजारों उपाय कर चुके हैं, लेकिन फिर भी उन्हें सफलता प्राप्त नहीं होती है, इसके लिए आज हम आपको एक विशेश उपाय बताने वाले हैं, अगर आप अपने जीवन में अपने परिश्रम का फल पराप्त करना चाहते हैं, अपने द्वारा की गई मेहनत का पूरा फल पराप्त करना चाहते हैं, तो आप इलाइची का ये उपाय बिलकुल ही करिए. यह आपके लिए सबसे ज़्यादा कारगर से धोगा इसके लिए आप इलाइची को हरे कपड़े में बांद कर अपने तक्ये के नीचे रख दें और रात को सो जाएं फिर अगले दिन की सुबह उठकर किसी भी गरीब व्यक्ति को या फिर जिसे आप नहीं जानते हो ऐसे व्यक्ति को इसे दान में दे दीजिए और उसे खाने के लिए कहिए यदि आप ऐसा भी नहीं कर सकते हैं तो किसी भी बहते हुए जल में इन इलाइचीयों को परभाइद कर देना चाहिए ऐसा करने से आपको अपने जीवन में हर शेतर में जहां भी आप परिश्रम करते हैं वहां आपको सबलता आपके आगे घुटने टेकती भी नजर आएगी तो दोस्तो आज की वीडियो में किवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिदे में जाज़ा दन्ने बाद कमेंट बॉक्स में लिखना ना भोलें जाये बजरंग बली